Non tariff barriers. तो स्टूडेंट देखो एक बात समझ लेते हैं, अभी तक जो बैरियर्स हमने पढ़े उन बैरियर्स में सबसे पहले हमने जो बात कही थी वो किसकी कही थी, टैरिफ्स की। ठीक है, टैरिफ को पहचानने का आसान तरीका क्या है कि टैरिफ जो होते हैं वो सीधा किसकी बात करते हैं, टैक्स रेट जैसी चीजों की बात करते हैं, परसेंटेज इतना बढ़ा दिया, इतना घटा दिया। तो यहाँ पे हम जब टैरिफ की बात करते हैं तो वो टैक्सेशन, जैसे अगर आपको याद होगा, अगर मैं गवर्नमेंट की बात करूं तो गवर्नमेंट के पास जो रेवेन्यू आता है, रेवेन्यू रिसीट्स की अगर मैं बात करूं, थोड़ा सा रिकॉल करो याद आ जाएगा, दो तरीके से आता है, एक होता है टैक्स रिसीट्स होती है सरकार की और एक होती है नॉन टैक्स रिसीट्स, है ना। सरकार के पास जो रिसीट्स आती है रेवेन्यू रिसीट्स, वो दो तरीके से डिवाइड करती है सरकार। वो कहती है कि भाई टैक्सेशन से कितना कितना पैसा आया और फिर नॉन टैक्सेशन से चलान काट के कितना पैसा आ गया, लोगों ने पासपोर्ट अप्लाई किए, लाइसेंस अप्लाई किया तो उनसे कितनी फीस आ गई, म्यूजियम देखने चले गए, कुतुब मीनार देखने चले गए, वहां से कितनी फीस आ गई, ठीक है, पेनल्टी वगैरह किसी पे इम्पोज करी थी उससे कितना पैसा आ गया। तो वैसे ही एक होता है टैरिफ्स, ठीक है, और दूसरा हमारे पास होता है नॉन टैरिफ। अब यहां पे हम टैक्सेशन की बात नहीं करेंगे, बियॉन्ड टैक्स इंपोज किए हम किस तरीके से अपने इंपोर्ट्स और एक्सपोर्ट्स को इंपैक्ट कर सकते हैं, वो हमारे बन जाते हैं नॉन टैरिफ बैरियर्स। ठीक है, टैरिफ में सीधा रेट्स की बात की गई, टैक्सेशन की बात की गई, नॉन टैरिफ में किसकी बात की जाएगी, बिसाइड्स रेट हम और क्या कर सकते हैं जिससे कि अपना बैलेंस ऑफ पेमेंट, क्योंकि मैंने बताया ना कि आपके इंपोर्ट एक्सपोर्ट का स्टेटस बैलेंस ऑफ पेमेंट होता है, तो उसको इंप्रूव करने के लिए नॉन टैरिफ बैरियर्स कैसे आपको हेल्प कर सकते हैं और क्या क्या होते हैं वो समझते हैं। जस्ट अ मोमेंट, तब तक आप एक बार रिवाइज कर लो कुछ, मैं जरा छोटा सा एक काम कर रहा हूं बस और कुछ नहीं। चलो अब बात करते हैं स्टूडेंट, अपने पास नॉन टैरिफ बैरियर्स कौन से हैं और ये क्या क्या कैसे कैसे इंपैक्ट कर सकते हैं आपके ट्रेड को। चलो, apart from tariffs other trade restrictions also exist which limit the movement of goods freely in the global market, affecting the gains from trade. वो कह रहे हैं अगर हम टैरिफ्स के अपार्ट बात करते हैं तो कुछ ट्रेड रिस्ट्रिक्शंस जो है वो भी एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है, जो क्या करते हैं, जो आपको लिमिट करते हैं किसको, मूवमेंट ऑफ गुड्स को freely in the global market, affecting the gains from trade. ठीक है, मतलब कि मूवमेंट, कि कहाँ जाना है, कितना जाना है, राइट, कि इस कंट्री के साथ करना है या नहीं करना है, अगर करना है तो कितना ट्रेड करना है, कितना नहीं करना, तो मूवमेंट को अफेक्ट करते हैं जिससे कि गेन्स जो है वो अफेक्ट किए जा सके। Some of the non tariff barriers from restrictions include import quota. सबसे ज्यादा फेमस है import quotas, and I am damn sure ये आपने 12th standard में ही पढ़ा होगा, क्योंकि 12th standard में आपने जब इंडियन इकोनॉमी पढ़ी होगी तो उसमें आपने tariffs and non tariff barriers पढ़े थे एलपीजी पॉलिसीज के टाइम पे, right. So also known as quantitative restrictions, right, voluntarily export restraints and technical as well as administrative barriers. Alongside these restrictions, trade also exists other regulations, right, which have similar effects on trade, formation of other national cartel, anti-dumping, export subsidy strategy, ये सारी टाइप के भी हम पढ़ेंगे। तो सबसे पहले पढ़ते हैं quota. If demand is inelastic, the increase in price resulting from a tariff will have little effect on the quantity. अभी demand is inelastic क्या है? याद करो स्टूडेंट, डिमांड के अंदर तो डिमांड चैप्टर याद करो तो डिमांड दो तरीके से मेजरली डिवाइड करते हैं। एक हम कहते हैं जी किसी किसी चीज की जो डिमांड होती है वो इलास्टिक होती है, और एक हम कहते हैं जी किसी किसी चीज की डिमांड इनइलास्टिक। तो हमारी जो डिमांड होती है वो दो पार्ट में डिवाइड होती है, या तो इलास्टिक डिमांड होती है या तो इनइलास्टिक। स्टूडेंट इलास्टिक डिमांड का मतलब होता है वो डिमांड जो आपके प्राइस के अकॉर्डिंग बहुत सेंसिटिव है। प्राइस के अकॉर्डिंग बहुत सेंसिटिव होने का मतलब है ज्यादा रिस्पॉन्सिव है। अगर छोटा सा प्राइस भी चेंज हो रहा है तो डिमांड आपकी अच्छी खासी चेंज हो जाएगी। जैसे कि मान लो लग्जरी गुड्स है, वो पहले इतने महंगे, थोड़े और महंगे हो गए, बहुत से लोग कहेंगे यार ये तो बहुत महंगा हो गया, छोड़ दो। मतलब ऐसी चीजों की डिमांड जो मुझे भी नहीं भी मिलेगा, नहीं भी मैं कंज्यूम करूंगा तो इतना कोई फर्क नहीं पड़ जाएगा, तो उनके केसेस में जिनकी मेरे को बहुत ज्यादा जरूरत नहीं होती है उस प्रोडक्ट्स को हम इलास्टिक डिमांड की कैटेगरी में डाल देते हैं। इन इलास्टिक स्टूडेंट वो चीजें होती हैं जो एक तरीके से आपको अच्छी खासे तरीके से रिक्वायर्ड होती हैं कि आपको चाहिए ही चाहिए करके। अब ऐसे में अगर इनका प्राइस चेंज भी होगा तो ये प्राइस इनसेंसिटिव होती है, इनकी डिमांड को बहुत ज्यादा चेंज नहीं कर पाओगे क्योंकि आपको चाहिए ही चाहिए, आप कैसे चेंज कर लोगे? चेंज तो आप तब करते हो जब आपको नहीं मिला तो चल गया काम, तो वो बात आती है, राइट। तो जो इनइलास्टिक डिमांड होती है स्टूडेंट हमारी, ठीक है, वो क्या हो जाती है, प्राइस इनसेंसिटिव हो जाती है। तो अब एक बात सोचो, अगर आप इसका एग्जाम्पल देता हूं मैं आपको, इंडिया के केस में क्रूड ऑयल है भाई। अब क्रूड ऑयल की demand as of now India के लिए इनइलास्टिक है। अगर टैरिफ्स को भी इंपोज कर दिया जाए, अगर मैं कहता हूं कि टैरिफ्स को भी इंपोज कर दिया जाए या कुछ भी चीज इस तरह की हो जाए, तो भी कहीं ना कहीं अच्छा खासा आपकी कंट्री के अंदर प्रॉब्लम जो है वो आ सकती है, राइट, ठीक है, क्योंकि आपको चाहिए ही चाहिए, आप उसको अवॉइड नहीं कर सकते, जरूरत है आपकी कंट्री की, डिमांड है आपकी, तो वो इनइलास्टिक डिमांड हो जाती है, राइट, तो उसे बोलते हैं, राइट। तो अगर हमें देखो क्या लिखा हुआ है, अगर मान लो डिमांड इनइलास्टिक है, the increase in price resulting from a tariff will have little effect on the quantity imported. वो कह रहे हैं कि अगर तुमने डिमांड इनइलास्टिक गुड की बात कर रहे हो, वहां पे तुम टैरिफ लगा भी दोगे, तो मैंने आपको ये समझा दिया डिमांड इनइलास्टिक है, so the increase in price resulting from tariff will have little effect on the quantity imported. Hence quotas are used to restrict the importation of a commodity. Quota, as the name suggests, it is about limiting the physical quantity of certain commodities up to a fixed level. So आप समझे कि यहाँ पे आप जो कोटा इंपोज कर रहे हैं, कोटा का काम है कि किसी की फिजिकल क्वांटिटी को लिमिट करना, कि आप किसी कमोडिटी की इतनी ही क्वांटिटी जो है इंपोर्ट कर सकते हैं, इससे ज्यादा नहीं कर सकते, एक लेवल तक इंपोर्ट करना, right. So import quota is an important trade restriction, okay, after tariffs, and it is a direct quantity restriction strategy whereby a country can arbitrarily limit the amount of commodity to be imported or exported, right? चलो आगे बात करते हैं। आगे में लिखा हुआ है the restriction of quantity is introduced through licensing system. For example, only a particular firm or group of firms are allowed to import nuclear fuel for power generation in India, with each having predetermined quantity allocated by the government to be imported. This quota can be allocated among several supplying countries. आप समझ गए ना कि वो कह रहे हैं कि ये जो restriction quantity impose की जा रही है ये ऐसे ही नहीं है, ये licensing system के थ्रू है। मतलब सरकार ने ये नहीं बोला कि भाई इस चीज को इंपोर्ट करने पे हमने आपका कोटा लगा रखा है तो कोई भी इंपोर्ट नहीं, नहीं ये नहीं है। मतलब 3 4 5 6 वेंडर चुन लिए गए, उनके पास लाइसेंस है और हर वेंडर को बता दिया गया कि भाई एक साल में तुम इस चीज का जो इंपोर्ट कर रहे हो इतनी ही क्वांटिटी करोगे, तो आगे जिनको भी तुम उन चीजों की सप्लाई कर रहे हो कुछ भी है तो उनको बता देना लिमिट इतनी ही है, ठीक है, उतने में ही तुम्हें काम करना पड़ेगा, right. So import quota directly leads to increase in the process of the domestically produced imported goods. Okay, this is because for a given initial price levels, the demand of a commodity exceeds domestic or home supply along with the amount of commodity imported. This causes the price hike until the markets clear. So quantity restrictions became a favorable strategy by newly industrializing nations to promote growth and development of domestic manufacturing base and to substitute foreign manufacturers, right? अब आपने यहाँ पे इंपोर्ट के ऊपर वो लगा दिया कोटा। अब इससे ये हो रहा है कि तुम्हारी जो डोमेस्टिक डिमांड की जो कमी है, क्योंकि तुम्हारी डोमेस्टिक डिमांड बहुत है लेकिन वो जो सामान है वो कंपेटिटिव तुम्हारा देश कम बना पा रहा है, और तुम्हारा देश उसको ज्यादा से ज्यादा बनाए और तुम उसको एक लिमिट में ही इंपोर्ट करो, उसके लिए कोटा लगा दिया, ठीक है, ताकि धीरे धीरे आपका जो कंट्री है वो कोप अप कर ले, वो अपनी डोमेस्टिक प्रोडक्शन को ग्रेजुअली इंप्रूव कर ले, इंक्रीज कर ले टू this extent कि आपका काम क्या हो जाए, मैनेज हो सके, राइट। इसलिए ये बहुत बढ़िया रहता है। जो नई इंडस्ट्री है जिनके प्रोडक्शन अभी कम है लेकिन स्टैंड भी होना चाहते हैं, तो वहां से जितना आया आ गया, फिर बाकी की कमी आपको पूरी करने का पूरा पूरा मौका दे दिया जाता है, राइट। आगे, so these restrictions also exist For promotion of agriculture and improve balance of payments. ठीक है, ये आगे तो बढ़ते हैं। Originally introduced to relieve foreign exchange difficulties, quotas have been found to be useful to protect against foreign competition. These help in strengthening foreign exchange reserves by limiting imports. अब देखो, कोई भी चीज जिससे कि आपको कम से कम इंपोर्ट करना पड़ रहा है और अपनी प्रोडक्शन आप बढ़ा पा रहे हो, ये आपके फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स को तो बढ़ाएगा ही बढ़ाएगा, आपके बैलेंस ऑफ पेमेंट स्टेटस को भी इंप्रूव करेगा। As we have discussed earlier, balance of payment is just the statement. अब आप ज्यादा आपको वेट करना भी नहीं पड़ेगा क्योंकि इसके बाद का जो चैप्टर है हमारा, it's all about balance of payments. तो बैलेंस ऑफ पेमेंट पढ़ते ही बहुत सी चीजें इंटरनेशनल ट्रेड के बारे में आपको क्लियर हो जाएंगी, क्योंकि आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग बैलेंस ऑफ पेमेंट जो है वो थोड़ा सा लिमिटेड है, बट मैं आपको थोड़ा एक एक्सटेंशन लेवल पे पढ़ाऊंगा। दो I am assuming कि आप में से बहुत से student already balance of payment जानते होंगे क्योंकि आपने 12th standard में पढ़ा है, अपने ग्रेड में मैक्रो में भी पढ़ा होगा, बट स्टिल मैं थोड़ा उनका लिंकेजेस समझाऊंगा, ठीक है, कि किस तरीके से बैलेंस ऑफ पेमेंट को आपकी किसी भी कंट्री के फॉरेक्स रिजर्व और उनके एक्सचेंज रेट से किस तरीके से वो इंपैक्ट करता है, राइट। चलो, so the quotas are flexible as these are subject to administrative manipulation and are not a matter of legislation. वो कह रहा है कि ये तो देखो ऑब्वियस ही बात है, ये लेजिस्लेशन के अंदर तो आता नहीं है कि क्या इंपोर्ट क्या इंपोर्ट नहीं, तो सरकारों का काम है। तो वो कह रहा है कि वो इसी हिसाब से क्या है, फ्लेक्सिबल होता है कि भाई जो सरकार आएगी, जिस तरह की सरकार आएगी, वो अपनी सोच के हिसाब से उसको चेंज कर सकती है। Further, under the quota system, the quantities to be imported are definitely known and the home manufacturers can regulate their output accordingly. That is why the quotas face relatively less resentment. These are useful as bargaining counters in trade negotiation with other countries. Furthermore, the quotas can be used to grant further protection when a trade agreement may be preclude the raising of import duty. Finally, under the quota system, the most favored nation clause can be evaded everywhere, right? चलो आगे बात करते हैं स्टूडेंट, इफेक्ट्स ऑफ कोटा हमें दिए हुए हैं, तो सीधा इसको छोड़ के फर्स्ट पे आते हैं। यहाँ पे क्या है, first है the government losses. So quota is the most popular non tariff quantitative barrier. Import quota is determined by the government. In effect, quota is more effective than tariff, right? Since a foreign country cannot affect the imports of country by reducing its price, either by dumping or by reducing the cost of production. Student ये समझो डंपिंग क्या होता है। पहले देखो, डंपिंग एक तरीका होता है जिसमें आप अपने जो गुड्स होते हैं उनको थोड़ा चीप क्वालिटी का बनाते हो और फॉरेन की मार्केट्स को फ्लड कर देते हो अपने गुड्स से कि इतने सारे गुड्स तुम वहां पे सप्लाई कर देते हो कि लोग कहेंगे भाई इससे सस्ता नहीं मिल सकता। और इसको समझना बहुत मुश्किल आपके लिए होगा ही नहीं, ना होना चाहिए, क्योंकि China one of the best example to understand this, क्योंकि चाइना एक्चुअली में डंपिंग ही करता है। आपको ही पता है, जितने भी स्टूडेंट्स ये वीडियो देख रहे हैं, चाइनीज प्रोडक्ट की क्वालिटी बहुत लो होती है, लेकिन वो इतने सस्ते रेट पे इतनी बल्क क्वांटिटी में अवेलेबल करवाता है कि हर बंदा उसके गुड्स लेगा। तो ये होता है डंपिंग, ठीक है। So the protection effect of quota is larger.
Since domestic price is secured to the domestic producer even when they are inefficient in production. Quota has several limitations. First, here the government loses revenue on imports. Second, it is relatively difficult to administer since quantities to be imported have to be supervised. वो कह रहा है कि देखो लिमिटेशन क्या है कि यहाँ पे गवर्नमेंट को लॉस हो गया इंपोर्ट्स के अंदर, क्योंकि वो जो टैक्सेशन कलेक्ट हो रहा था अब वो सरकार नहीं कलेक्ट कर पा रही है, तो ये नुकसान हो गया। सेकंड जो है आपको क्या दे रखा है कि इसको एडमिनिस्टर करना मुश्किल है क्योंकि क्वांटिटीज सबसे इंपॉर्टेंट है देखना कि कितनी क्वांटिटीज जो है वो कितना मंगाना है कितना नहीं मंगाना है। Further, it puts too much power in the hands of administrative officials as against legislatures, क्योंकि वो अपने हिसाब से कभी भी मैनिपुलेट कर देंगे और ये डॉक्यूमेंट करने के लिए बैठे कौन कितना मंगा लेगा क्या पता चल रहा है आपको, right. Third, as it prevents the efficiency and reduction in cost of production, consumers are required to pay more than they would under free trade, right? So hence, unless the government introduces price control, quota holders gain the advantage and not the public. Fourth, quota introduces rigidity in the economy as these are calculated on the formula based on volume of imports over a given period, which grows increasing with time. वो क्या देखो यहाँ पे एक प्रॉब्लम क्या आ जाती है कि रिजिडिटी लेके आ रहा है कि इतना ही इंपोर्ट कर सकते हो। भाई समय के साथ पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है, ठीक है, पॉपुलेशन के साथ साथ डिमांड बढ़ती जा रही है, तो आपको इसको रिवाइज करना पड़ेगा, लेकिन वो उस लेवल पे आप रिवाइज नहीं कर पाते, right. So this penalises the efficient firm wishing to expand. अब अगर तुम उनके कोटा को बढ़ा भी दो तो तुम्हारी डोमेस्टिक प्रोडक्शन भी तो बढ़ रही है, उस डोमेस्टिक प्रोडक्शन के बढ़ने की वजह से तुम उनको भी अलाउ कर रहे हो ज्यादा इंपोर्ट करना, और यहां से प्रोडक्शन भी बढ़ रही है, डोमेस्टिक प्रोडक्ट जो फर्म है उसको सफर करना पड़ेगा। Finally, unlike tariffs, home market remain isolated from world market due to fixed quota. Thus, the changes in the world prices fails to bring about changes in the home prices. अब देखो टैरिफ्स अगर सस्ते हुए, इंटरनेशनल मार्केट में किसी प्रोडक्ट का प्राइस कम हुआ तो आपको फायदा हो सकता था, लेकिन यहाँ तो कोटा है तो आपको कोई फायदा नहीं होने वाला इस चीज का, तो ये चीजें होती है। In this section we discuss quota only on imports through it is equally applicable to exports. ठीक है, आगे जरा बात कर लेते हैं एक्सपोर्ट्स के ऊपर। कंपैरिजन दिया हुआ है यहाँ पे स्टूडेंट कोटा और टैरिफ का। Tariffs are most widely used instrument of trade restriction and regulation. However, the efficacy and applicability of tariffs depend on a number of factors, assumptions or conditions. These include competitive conditions between the industries in home and foreign markets. So price elastic demand for imports, since tariff works through the change in relative prices, right? तो कह रहे हैं कि देखो competitive condition देखेंगे, देख के काम करना पड़ेगा, फिर प्राइस इलास्टिक डिमांड भी देखनी पड़ेगी कि डिमांड कितनी चेंज हो सकती है। Country unfavourably affected by tariff imposition will not retaliate by imposing countervailing tariff, right? तो ये हो सकता है। ठीक है, आगे देखते हैं स्टूडेंट्स।
वो कह रहे हैं कि अब एक छोटा सा कंपैरिजन करना है। Now let us make a comparison between quota and tariff. For a given import quota, an increase in demand results both higher domestic prices and higher domestic production of commodity as compared to an equal import tariff. वो कह रहे हैं कि अगर मान लो import quota की बात की जाए, an increase in demand results both higher domestic prices, demand बढ़ रही है तो आपके प्राइसेस भी बढ़ेंगे, और domestic production of commodity compare to equal import tariff, domestic production जो है वो भी आपको बढ़ाना पड़ेगा। The other difference between quota and tariff is based on the regulatory aspect of the government. In the absence of competition based action, government's decision to distribute or allot license will result in inefficiency causing monopolization of productive activity and generation of monopoly profits. वो कह रहे हैं कि देखो अगर हम बात किसी करें in the absence of competition based action, competition based action की बात अगर हम खत्म करें तो गवर्नमेंट अपने अकॉर्डिंगली ही ये कोटा जो लाइसेंसिंग है वो देती है, तो उसमें क्या है कि मोनोपोली आने के चांसेस पूरे पूरे बन जाएंगे, और जिसके पास किसी चीज की मोनोपोली फॉर्म हो गई वो मार्केट को कैसे भी एक्सप्लॉइट कर सकता है। तो इसलिए कंपटीशन बेस्ड लाइसेंसिंग होगा कि भैया टेंडर निकल रहे, आपको ही पता है स्टूडेंट टेंडर निकलते हैं, सब चीजें होती हैं, लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ पे फेवरेटिज्म चलता है। जिसके पास जैक है, जिसके पास पावर है, जिसके पास पहचान है, उसको वो लाइसेंस देना आसान हो जाएगा, कंपटीशन तो फिर गया तेल लेने। So an arbitrary allocation of license that will create a breeding place for corruption and rent seeking, whereby firms would want to pay a higher price for license to get even greater monopoly profits. वो कह रहे हैं कि इसमें क्या होगा, करप्शन जो सब कुछ हम पढ़ते ही आ रहे हैं, तो इसमें ये होगा कि जिसके पास बढ़िया पैसा होगा वो किसी भी कॉस्ट को बियर करेगी, किसी भी कॉस्ट को पे करेगी, जिससे कि क्या हो सके वो लाइसेंस आपको मिल जाए, क्योंकि आपको पता है कि once you get the licence later on आप प्रॉफिट से वो सब चीजें कवर कर सकते हो, right. So import quota has a visible impact on import restriction as compared to import tariffs, as it enables to give permit or license to lucky ones. This certain reduction is not visible in tariff as responsiveness of demand and supply of commodity X to tariff is unknown, well unknown है। क्यों? क्योंकि वो कह रहे हैं कि देखो है क्या कि इंपोर्ट कोटा में विजिबल है, जिसके पास लाइसेंस है वो मंगा सकता है, जबकि जो इंपोर्ट टैरिफ है उसमें ऐसा कुछ नहीं है। वो डिपेंड करेगा किस चीज की डिमांड कितनी है, सप्लाई कितनी है, उसके अकॉर्डिंग ही वो चीजों को वो प्रोड्यूसर मंगाएगा, right. Unlike the case of tariffs, quota system does not bring revenue to the government, right? Here the difference between the foreign and domestic prices arising out of restricted supply is pocketed by the importer. वो कह रहा है कि वो तो इंपोर्टर है, वही मंगा रहा है, तो उसके अकॉर्डिंगली जो है वो प्राइसेस को चेंज करेगा, जिससे कि उसका जेब भरेगा, बाकियों का पता नहीं। So the government can auction off the scarce import quota license to avoid bribe और nepotism. This will also help in allowing reduction of taxes and offsetting some of the harm done to consumer in the importing country. वो कह रहा है कि गवर्नमेंट कर सकती है लाइसेंसिंग सिस्टम, लेकिन कितना करती है तो आपको पता है।
So in the case of quota, the home market remains insulated from impact of changes in the world prices. जैसे कि हमने पहले पढ़ लिया कि वर्ल्ड प्राइसेस में कुछ भी हो रहा है उससे हमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, जो है प्राइस वही हमें देना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, राइट। ठीक है, अब यहाँ पे हमें थोड़े अदर नॉन टैरिफ बैरियर्स दे रखे हैं, जैसे कि ये रखा है वॉलंटरली एक्सपोर्ट रिस्ट्रेंट्स, VER, खुद से वॉलंटरी हो गया, समझ लो अब अपने आप ही क्या होगा। So VER is a variant of import quota, also called as voluntary restraint agreement, ठीक है, where a quota is imposed on the exporter, the importer of a commodity through its actions or policies enforces a greater restriction on the exporting nation, which thus reduces quantity of export voluntarily. ठीक है, the exporter undertakes VER on the request of the importer to avoid the damage that could have been caused if the importer has used conventional trade barriers. वो कह रहा है कि इसके अंदर क्या होता है, the importer of a commodity through its actions or policies, वो कह रहा है इस एग्रीमेंट में क्या होता है कि देखो VER is an akin to import quota except for the fact that the quantity restriction is now governed by the exporter and the license granted to export firms, hence the revenue generated are meant for the exporter. VER is costly as compared to tariff because the importing government loses revenue that it could have earned by allowing imports. The loss of curbing exports by foreign exporting nation is met by exporting only high quality and high price goods. वो कह रहे हैं इस केस में होता क्या है, जो हम वॉलंटरी एक्सपोर्ट रिस्ट्रेंट्स कहते हैं कि हम वॉलंटरली अपने देश से एक्सपोर्ट को रोकना चाहते हैं, हम नहीं चाहते उसको अपने देश से बाहर देश में भेजना। और ये जनरली क्यों होता है, ये जनरली तब होता है जब उस पर्टिकुलर कंट्री की जो गवर्नमेंट है उसका रिक्वेस्ट आएगा, राइट। तब हम क्या करते हैं, VER को एक ऑप्शन लेते हैं। जैसे कि आपने देखो यहाँ पे लिखा ही हुआ है कि the importer of a commodity through its action और policies enforces a greater restriction on the exporting nation, ठीक है, मतलब इंपोर्टिंग नेशन एक बहुत बड़ी रिस्ट्रिक्शन लगा रहा है एक्सपोर्टिंग नेशन के ऊपर, which does it refuses to export voluntarily, जो खुद से फिर उसको क्या करना पड़ेगा, अपने एक्सपोर्ट्स को कम करना पड़ेगा। The exporter undertakes VER on the request of the importer to avoid the damage that could have been caused if the importer has used conventional trade barriers. वो कह रहे हैं कि देखो मैं तुमसे पहले ही बोल रहा हूं कि तुम एक्सपोर्ट अपने रोक लो, मैं नहीं चाहता कि अगर मैं कोई भी कन्वेंशनल मतलब वो कोटाज और टैरिफ्स को लगाऊं उसके बाद तुम्हारे एक्सपोर्ट्स को कोई दिक्कत आए, इससे बेटर ये होगा तुम खुद से ही अपने एक्सपोर्ट्स को रोक लो। ये चीज इसके अंदर होती है, that is a voluntary export restraints, right. ठीक है, अब आगे स्टूडेंट हमें देखा technical administrative other regulation, government procurement policy, this is also buy local policy है ना, local for vocal, vocal for local, right. तो ये वही बात है कि गवर्नमेंट क्या करती है कि वो कहते हैं कि भाई पहले डोमेस्टिक प्रोडक्शन को प्रमोट करो, डोमेस्टिक प्रोडक्शन को प्रमोट करने के बाद जो बचेगा तब हम बात करेंगे एक्सपोर्ट इंपोर्ट की। तो जैसा अभी गवर्नमेंट ने बासमती राइस के साथ किया था 2023 के अंदर कि गवर्नमेंट ने कहा था कि भैया राइस की शॉर्टेज चल रही है, पहले हम इंडिया के लोगों को पूरा करेंगे, जब उनका हो जाएगा उसके बाद देखेंगे। नेक्स्ट है एम्बार्गो।
Embargo is an overall restriction of trade in a particular commodity in a specific quota of total prohibition. The prohibition could be either on exports or an imports of the commodity irrespective of its origin. मतलब embargo में क्या है कि वो overall restriction है कि हमें इस बात से मतलब नहीं है कि कौन सी कंट्री से आ रहा है, कहां से आ रहा है, हमें बस ये है कि हमने ओवरऑल एक रिस्ट्रिक्शन लगा रखी है। Such outright restriction has detrimental effects on the trade, especially when economic condition of embargo stricken nation is weak already. One such example of embargo is the US restriction on Cuba. Cuba के साथ वो ट्रेड नहीं करना पसंद करते। स्टैंडर्ड्स एंड लेबलिंग रिफॉर्म्स कि भाई इसमें क्या होता है कि अगर आपको इंपोर्ट एक्सपोर्ट में आना है तो किसी भी प्रोडक्ट को मल्टीपल प्रोसेस से होकर गुजरना पड़ेगा, इतने स्टैंडर्ड्स और ये लेबलिंग होनी चाहिए तभी आप उसको एक्सपोर्ट कर सकते हो। देखो स्टूडेंट्स, डोमेस्टिकली जब आप ट्रेड करते हो ना तो आप ऐसे करोगे कि भाई इस कंपनी के साथ ट्रेड नहीं करना, ये कंपनी बेकार है, ये बेकार है, वो बेकार है। लेकिन जब आप इंटरनेशनली ट्रेड करते हो ना तो आप कास्ट से नहीं जाने जाते, आप सरनेम से नहीं जाने जाते, आप रिलीजन से नहीं जाने जाते, आप जाने जाते हो अपनी नेशनलिटी से। अगर कुछ भी इंडियंस ने लगातार 4 5 6 सामान बाहर बेकार भेज दिए तो होगा क्या? होगा ये कि इंडिया बदनाम होगा ठीक है भाई इंडिया के प्रोडक्ट जो है वो तो बेकार है, वहां से ट्रेड नहीं करना। तो ये चीज बचाई जाती है तो स्टैंडर्डाइजेशन करके। हेल्दी एंड सेफ्टी स्टैंडर्ड्स के गवर्नमेंट बहुत सी चीजें खाने पाने की जो चीजें होती हैं उन सब के अंदर या फिर एग्रीकल्चर आइटम्स के अंदर, डेयरी प्रोडक्ट्स के अंदर ये देखती है कि हेल्थ स्टैंडर्ड्स मेंटेन होने चाहिए। कभी भी आप स्टूडेंट सर्च करके देख लेना, इंडिया में जो फूड दिया जाता है और फॉरेन में जो फूड दिया जाता है उसमें जमीन आसमान का अंतर है। आप देखोगे बहुत बार न्यूज में भी दिखाते हैं कि इंडिया सेफ्टी प्रोटोकॉल्स को फॉलो नहीं करता, जो प्रॉपर सैनिटाइजेशन है, ठीक है, हाइजीन मेंटेन नहीं करते इंडियन बहुत से रेस्टोरेंट्स के अंदर प्रोडक्शन करते वक्त भी। लेकिन जब आप बाहर के कोई भी सामान को कंज्यूम करते हो तो आपको अपने आप क्वालिटी डिफरेंसेस पता चलेंगे। तो ये भी देखा जाता है, ये भी एक रिस्ट्रिक्शन का वो बन जाता है। फिर है आईपीआर। तो आईपीआर होपफुली सुना आपने पढ़ा ही होगा कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स के अंदर क्या होगा कि मैंने अपना जो गुड है उसका पेटेंट ले रखा है, ट्रेडमार्क ले रखा है, कॉपीराइट ले रखा है, जिससे कि क्या होगा वो मेरे पास ही है, तो उसकी कॉपी करके आप किसी को भी बाहर नहीं बेच सकते। ठीक है, मेरे पास है तो अगर मेरे पास है तो मेरे पास ही रहने वाला है, अब और कोई वो ले नहीं सकता, राइट। तो ये हमारे पास है। फिर हमारे पास एक है specific permissions, import and export licence require companies to submit samples. The screening process, if terms the sample negative, adds to time and cost along with the creation of ambiguity over trade revival. ठीक है कि भाई परमिशन लेनी पड़ेगी, वो सब कुछ चेक करेंगे, चेक करने के बाद ठीक हुआ तो ही जा पाएगा, वरना नहीं। Administrative backlogs. These could be in the form of lack of liquid license policies which pre to delivery made increases time cost. On the other hand, blurred, erratic or rigid custom clearance, lack of technological a part of restrictive actions कि वहां पे मतलब जो एडमिनिस्ट्रेटिव प्रॉब्लम्स आ रही हैं कि कोई टेक्निकल एरर है या फिर एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पे वो बैकलॉग्स क्लियर आप नहीं कर पा रहे हो, या जो आपका क्या कहते हैं पोर्ट है, पोर्ट पे किसी डॉक्यूमेंटेशन की कमी है, लाइसेंस लेने में दिक्कत आती है, ये सारी चीजें। फिर reciprocative trade requirements. At times government force exporters to accept payments in kind.
These are common in defence and aerospace sector where payments in cash are difficult. वो कह रहे हैं कि जब पेमेंट इन काइंड कैसे होता है कि मैंने रेफेल जेट लिए, लेकिन रेफेल जेट के बदले मैं आपके ऊपर इंपोज करूंगा कि भाई जो रेफेल जेट तुमने मुझे दे रहे हो इसके बदले में तुम मुझसे गेहूं चावल ले लो, ठीक है, मुझसे सामान ले लो, क्योंकि मैं कैश कहां से लाऊंगा, इतना कैश मेरे पास है नहीं, और जो डेवलपिंग कंट्रीज होती है उनके लिए बहुत दिक्कत हो जाती है, तो वो आपको उसके बदले में कोई सामान देने को रेडी हो जाते हैं कि आप जो सामान मुझे दोगे उसके बदले में आपको हम इतना सामान दे देंगे, जो हमने चैप्टर नंबर 1 में पढ़ा भी था कि कुछ क्वांटिटी फिक्स कर दी जाती है उस तरीके से, राइट। फिर नेक्स्ट है counter trades. Sometimes importers require the product or some portion of domestic produce to be included in imported products, right? Sometimes forces the importers to expand their operations into sectors or products to which they are alien or less expertise. This at times it's solved by complex organizational relations, adding to cost and could further delay the products. So counter trades वगैरह में ये दिक्कत आ सकती है। Next हमारे पास दे रखा है restrictive services. Services for a country especially like India hold strategic economic importance. Hence, they take all possible steps to avoid trade in such services, right? जैसे कि उन्होंने देखा essentiality. Certain services are essential by very nature and can only be provided by governments and not by private companies. Hence, several price controls are introduced to avoid private participation, especially foreign participation. Non-profit services like education, pension, health and security services are kept under government control. ठीक है, तो ये चीजें गवर्नमेंट ही दे सकती है और आपको कोई नहीं सकता, तो प्राइवेटाइजेशन इसके अंदर कुछ नहीं करेगा। Standards, professional services call for qualified workforce. And unregulated access of these services raises questions of their authenticity and viability. Hence, some form of license or regulation along with domestic governance is required by the professional bodies. कि हमने इस चीज को चेक कर लिया है, सब कुछ समझ लिया है, तभी हम इन चीजों को एक्सपोर्ट इंपोर्ट जो है वो करेंगे, राइट। ठीक है, नेक्स्ट हमने देखा immigration. Working regulation act also act as restrictive as employment opportunities get threatened. ठीक है, एड एंड ग्रांट्स। चलो अब देखो स्टूडेंट, नेक्स्ट जो टॉपिक हमें पढ़ना है वो इंटरनेशनल कार्टेल के बारे में पढ़ना है। ठीक है, यहाँ पे हमने जितने भी रिस्ट्रिक्शंस थे, जितने भी कोटा, जितने भी टैरिफ, जितने भी बैरियर्स थे, वो सब हमने क्लियर कर लिया। ठीक है, in the next class we will start with cartels. आगे का चैप्टर जो हमारे पास रह गया है कि कार्टेल्स क्या है, डंपिंग क्या है, उन पॉलिसीज को, उन सारी चीजों को इन डेप्थ पढ़ेंगे। तब तक जो भी मैंने आपको पढ़ाया उनको थॉरली अच्छे से उन सारी चीजों को रीड करके रखना। ठीक है, नेक्स्ट क्लास में मिलता हूं मैं आपसे। Bye, take care.